हेलो व्यूअर्स, नमस्ते। Welcome to my channel Ruby's Rasoi. आपने अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दी हुई बेल बटन पर क्लिक कीजिए। और मेरी रेसिपीज आपको कैसी लग रही है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। तो चलिए आज हम बनाते हैं आज की हमारी रेसिपी।
तो आज की हमारी रेसिपी है स्ट्रीट स्टाइल आलू मटर की चाट। ये एक चटपटा डिश है और खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो इसके लिए हमने सबसे पहले ली है चार उबला हुआ आलू, उबली हुई मटर, दही, सेव भूजी, इमली के खट्टी मीठी पानी, एक बारीक कटी हुई ऑनियन, एक कद्दूकस की हुई गाजर, एक बीट, हरा धनिया, एक टमाटर और एक चॉप्ड की हुई ऑनियन। और मसाले में हमने ली है जिंजर गार्लिक पेस्ट, हल्दी, स्वादानुसार नमक, पंचफुटन। अगर आपके पास पंचफुटन नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। एक टीस्पून गरम मसाला, टोमेटो केचप और ऑयल। पहले हम आलू को इस तरह से मैश कर लेंगे, इससे पूरी मैश नहीं करना है। अब हमने आलू को मैश कर लिया है, अब हम इसको साइड में रख देंगे। पहले हम प्याज को मिक्सी में लेंगे और इसमें एक टीस्पून गरम मसाला डालेंगे और इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। अब हमारा पेस्ट बन के रेडी हो चुका है। अब हम चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस में। पहले गैस में कढ़ाई को गरम करके तेल ले लेंगे। मैंने यहाँ पे तीन टीस्पून तेल लिया है। इसमें थोड़ी सी पंचफुटन डालेंगे। अब हम इसमें एक टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट लेंगे। इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। फिर हम इसमें हमारी बनाई हुई ऑनियन का पेस्ट डालेंगे। इसको इसके साथ अच्छे से मिला लेंगे और इसमें मसाले के हिसाब से थोड़ी सी नमक डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी, रेड चिली पाउडर और इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे कटी हुई टमाटर।
इसके ऊपर थोड़ी सी नमक डालेंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें बीच बीच में थोड़ी सी पानी देंगे ताकि मसाला जो है कढ़ाई के साथ चिपक ना जाए। इसको ज़्यादा खट्टी मीठी बनाने के लिए इसमें हम एक से दो टीस्पून टमाटो केचप डालेंगे। अब हम इसमें कटी हुई बीट को डाल देंगे। इससे चाट की कलर बहुत अच्छी आएगी। हम कोई भी आर्टिफिशियल फूड कलर यूज नहीं करेंगे। इसको मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी सी पानी दे देंगे ताकि बीट अच्छे से पक जाए। अब हम कढ़ाई का ढक्कन देके इसे धीमी आंच में पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। अभी हमारा बीट पक चुका है। देखिए मसाले का कलर कैसे चेंज हो गया है। हमने कोई भी फूड कलर यूज नहीं किया है। अब हम इसमें मैश की हुई आलू दे देंगे। इसको मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें उबली हुई मटर को डाल देंगे। थोड़ा सा पानी दे देंगे ताकि यह आलू मटर मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। हमें इसे ज़्यादा ग्रेवी नहीं करना है तो थोड़ा सा ही पानी देंगे। हमारा चाट अभी रेडी हो चुका है। अभी हम इसे गार्निश करेंगे। चाट मसाला पाउडर, गाजर, ऑनियन, थोड़ी सी इमली की खट्टी मीठी पानी, दही, थोड़ी सी सेव, हरा धनिया और थोड़ी सी ब्लैक सॉल्ट दे देंगे। आप ये चाट घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट में मुझे बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ऐसे ही और मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you.